सांसद रमेश कौशिक ने आदर्श गाम योजना के तहट सोनीपद जिले के दतौली गाउं को गोद लिया था। उस गाउं के लोगों का सांसद के कामकाज को लेकर मिली जूली प्रतक्रियाएं मिल रही हैं। आई आपको दिखाते हैं क्या है सांसद रमेश कौशिक के आदर्श गाउं का सूर्तेहाल। आपको दिखाते हैं क्या है सांसद रमेश कौशिक ने 22 नवंबर 2014 को गोद लिया था जिस वक्तिव सांसद महोदय ने दतौली गाउं को गोद लिया उस समय उन्हों ने इस गाउं की लोगों के साथ बड़े बड़े वादी किये थे। दतौली को गोद लेते समय सांसद रमेश कौशिक ने आयाइटी बनाने की भी घोशना की थी। पास है जी नामदत और लिगाम के रहने वाड़े हैं तो जी उसे खुस हैं संतुस्त हैं खूद और कमिया जो है जी जा बाजने कहा है जी बिजली की कमिया जी बिजली कम आती है मतलो कि मारे गाहों का बलते कि नारे यह कोई फीटर के साथ नहीं होनी चीए नारी लेन होनी चीए पावरोंस में भी जिली रहत गाहों में भी रहनी चीए जी। सद्वी ने वा देखिये कि उसके बारे में जो सहर की सबसे बड़ी समस्या थी शीवरेज और पानी गी थी उसके लिए कुछ जरान के आया है बिजली तको उमीद है कि कुछ मे कुछ हमारे लिए समस्या का समाधान होगा रमेश कौशिक ने जिस समय दतौली गाओं को गोद लिया था उसमय गाओं की लोगों ने मिलकर सांसत के सामने 13 मांगे पूरी करने का प्रस्ताव भी रखा था इन प्रस्तावों में IIT स्थापित करवाना साडक निर्मार स्कूल में नए कमरों का निर्मार गाओं के साथ गलियों को पक्का करना पानी के निकासी पानी के टंकी का विस्तार और शराव का ठेका गाओं के बाहर करना शामिल था एक साल का वक्त तो कामकाज के लिए बहुत जादा नहीं होता फिर भी इस गाओं के सूरते हाल को देखकर ये कहा जा सकता है कि सांसद रमेश कौशिक का जितना ध्यान अपने आदर्श गाओं के उपर होना चाहिए था उतना ध्यान नहीं रहा नहीं तो इस गाओं के सूरत आज की तुला में बिल्कुल बदली भी होती ऐसे में उमीद है कि उन्होंने जिन प्रजेक्ट्स का शिलान्यास किया है उसे जल्द पूरा भी करवा लिया जाएगा क्योंकि यहां के लोगों का तो कहना है कि राजीव गांधी सेवा केंदर का शिलान्यास होने के बाद अब तक उस पर कोई काम नहीं हुआ 2014 कोद गाटन के बाद में MP शाब ने उसका राजीव गांधी सेवा केंदर का शिलानास किया उसका कारिया स्टार्ट नहीं हुआ है उसमें 10-12 कंपूटर से लगने हैं और गाउं के बच्चों के लिए कंपूटर सीखने का सेवा केंदर मनाना है उसके बाद में हमारे आठ कमरों का कारिये स्कूल में चल रहा है जिसके लिए MP साब ने 50 लाख रुपय सेंक्शन किया उनकी च्छतागी एक लेंटर डल चुक्या है और 2 लाख रुपया MP साब ने स्वचाले के लिए दिये जो तक्रीबन कम्पलीट होने को हलाकि इस आंसर ने इस गाउं में गल्स्कूल के आठ कमरे बनवाने के लिए 50 लाख रुपय दिये शोचाले बनाने के लिए भी 2 लाख रुपय अपने फंड से दिये इसके अलावा खेल स्टेडियम के लिए 1.5 करोड रुपय देने की भी घोशना की थी आदर्स गाउं की फिलाल की स्थिति में अगर बात की जाए तो आप क्या मानते हैं कितना काम आप करा चुके हैं अभी उसमें 15-20 परसेंट काम हुआ है जो स्कूल के कमरे थे आठ कमरे थे आंगनवाड़ी सेंटर हैं दूसरे हैं लग रहे हैं सारे काम पर उसका अमना जो नक्सा था वो सारा तयार हो गया बन गया है उसने हम तेजी से कट लेंगे कितने समय में पूर्ण ते उसको आदर्स बना देंगे पूर अमने दिसमबर 16 तक का टैम है मेरी कोशिस होगी दो तीन महीं पहले उसको बना देंगे पहले पूरा करेंगे आम जीतना बोलेंगे वो करेंगे जूट बोलना ना अपना रहा है ना करना है और मेरा लोगों से अब देखना है कि सांसद महुदे अपने इस आदर्श गाउं को कब तक आदर्श बना पाते हैं जो दूसरे गाउं के लिए उधारन बन सके फोकस हरान के लिए सोनिपत से योगेश सूथ के साथ बिर रपॉर्ट इदर रतनलाल कटारिया ने सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत यमना नगर जिले के जिस खदरी गाउं को गोद लिया है उसकी हालत अब पहले से भी बत्तर हो चुकी है पहले जहां गली नाली पक्की हुआ करती थी तो वहीं यह आदर्श गाउं अपनी बदहाली का रोना रो रहा है हम इस वक्त उस गाउं में जा रहे हैं यहां को अमबाला के सांसद अनतनलाल काटारिया ने गोद लिया है हला कि यह गाउं तो पूरा विक्सित है और जिस रास्ते समझा रहे हैं यह खेतों से होता हुआ गाउं तक जाता है और एसे में गाउं के अंधर किस परकार का महौल है क्या हम वहां की गलिया या सडके पकी है या कच्ची है ये तो हम गाउं में जाके दिफाएंगे लेकिन फिलाल इस रास्ते की बाद कर रहे हैं कि यह जो खेतों से होता है ये गाउं तक जा रहा है सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत क्योंकि हर सांसद को एक गाउं गोद लेने का निर्देश पीम मोदी की ओर से दिया गया था लिहाजा अमबाला के सांसद रतनलाल काटारिया ने भी यमना नगर जिले के खदरी गाउं को गोद ले लिया जब हमने इस गाउं के पड़ताल की तो इस गाउं के बारे में जो कुछ भी पता चला वो सांसद महोद्य की पछले एक साल की कारगुजारी की पोल पट्टी खोल रहा था के संसद रतनलाल काथाड़ी का गाउं खद्री हरा क्या है बाहर से तो अच्छे हैं लेकिन अंदर का आपको दिखाना चाहता हूं कि यह वह बीपील परिवार है जिनको बीपील होना चाहिए था लेकिन हलात ऐसे हैं कि छटें उनकी कच्ची हैं यह नहीं मालूं कि कब उनकी छट गिर जाए जबकि इन लोगों को भी APL मना जाता है मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस पर कार जो एक बली के उपर ही पूरी की पूरी छट टीकी हुई है और ऐसे में कब छट गिर जाए इन लोगों को भी कोई ब्रोसा नहीं है हला कि इनको होना तो BPL चाहिए था लेकिन अभी तक इनका कार भी जो है वो BPL नहीं बना है खदरी गाउं की सुरत कभी आज से बिल्कुल उलट हुआ करती थी और यहां के गलिया हो या फिर ना ले यह सभी पक्की बनाई गई थी लेकिन आज इस गाउं के चारों तरफ कूड़े और कचड़े का धेर लगा हुआ है गंदे पानी के ऐसी बुआ रही है कि अगर आप कुछ देर तक वहां खड़े रहें तो बिमार पड़ना तै है इस गाउं के बत्तर हालत के लिए किसी और को जिमेदार कैसे ठारा जा सकता है क्योंकि यहां के लोगों की माने तो जब इसे आदर्श गाम खुशित किया गया उसके बाद अधिकारियों नी आकर यहां के सड़कें तोड़ दी लेकिन उसके बाद ना ही कोई विकास का काम हुआ और ना ही सिविल अस्पताल और दूसरी सुधाएं इस गाउं के लोगों को नसीब होई सांसद रतनलाल कठारिया द्वारा गोद लिया गया गाउं खदरी के हाला तो हम आपको दिखा ही चुके हैं ने कि अब यहां की जो पंचायत है अब देखसकते हैं पंचायत मे हर मिया बैटा हुआ इन से जानते हैं कि उसकी जांसद है पहले कई ऐसे वादें किये घ्य गये थैं जो आउन सब्सक्राइस है यह नचान की ensembal मेंहेडर छान यहां के लोगों का कहना है कि इस गाउं में कोई कमी नहीं थी उसके बावजूत खदरी गाउं को इसलिए गोद लिया गया क्योंकि एक तो यह गाउं सांसद के पीए भुपाल सिंग खदरी का था और दूसरा इस गाउं में ज़्यादतर लोग भारतिय जनता पार्टी से जुड़े हुए थे अधर्श गाउं पहले था लेकिन उसके बाद भी जब सांसद ने गाउं गोद लिया है तो कोई तब्दिली नहीं आपका क्या कहना है यहां रही बात प्लॉट की सौसो गज के प्लॉट थे एक प्लॉट नहीं मिला है जबकि सपने ऐसे थे कि हर एक का बीपियल काड़ होगा सौसो गज के प्लॉट होंगे जिन के उपर कच्छी शते हैं उनको पकी दी जाएंगी आपका क्या कहना है सांसद महोदे के सकार गुजारी के चलते ही आज खदरी गाउं और अंबाला संसिद्य शेत्र के जनता ही नहीं बल्कि उनके विरोधी भी रतन डाल गटारिया पर लगातार निशाना साथ रही है पहले भी इसमा काफी काम होया या गौमा और उपचारिकता ही थी आवे तो थोड़ा बहुत काम हो जाता लोगों ने बड़ी खुसी थी इस बात की पर आज तक जोन सी गणियां बनी थी मेहीं तार दी अपसरों और तो क्या बनावनी थी नभी वहीं जोन सी पहली थी खड़ब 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 कर दिये और आज तक एक भी असाभी मतलब काम बहराल जो सूरत आज सादर शुगाम के दिख रही है उसके बाद अब शायद ही सांसद महोदे की विकास को लेकर कार गुजारी पर किसी को कोई शक शुभार रह गया होगा फोकस हरियाना के लिए यम्रा नगर से तिलक भारदवाज के साथ ब्यरो रिपोर्ट अब आईए देखते हैं सांसद धर्मवीर सिंग के आदर्श गाउं का सूरते हाल दोगडा अहीर गाउं महेंद्रोगड सांसद धर्मवीर सिंग का आदर्श गाउं सांसद धर्मवीर सिंग ने दोगडा अहीर गाउं को सांसद आदर्श ग्राम के तहत आदर्श बनाने का बीड़ा उठाया है सांसद का कहना है कि इसी गाउं के तर्श पर बाकी गाउं के अंदर भी विखास किया जाएगा वहाँ पर हम देर सभी मीटिंग करते रहते हैं डिस्टिक एड्मिसेशन की मीटिंग करके वो सारी मूल भूत सभी सुईधा है कि एल्थ की एड्यूकेशन की कनेक्टिविटी में रोड चाहे वो बी एंडर है मार्केटिंग बोर्ड है गाउं का फुद का डॉलमेंट है कोई खेल की बात है कहीं है जुकेशन का मामला है वो सारी की सारी हम मूल भूत जो आप शकता है उस गाउं को ऐसा मोडल बनाना च दिखाई दे वो एक सुरुवात है हम जुरूरी नहीं के एक लगणा ही को एक को रखेंगे दीरे दीरे परधानमंत्री जी के सोच है कि सुरुवात करें उन गाउं से और धीरे धीरे हर गाउं इसके दाइरे मा जाए कहीं है मैं अधीकार्यों ना डोप किया है मैं गाउं में काफी कुछ खामिया है और अभी ये किसाधारन गाउं की तरहें ही दिख रहा है कई मूलभूत समस्याओं से जूज रहे इस गाउं को आदर्श बनाने के लिए अभी काफी प्रयास करने की जरूरत है ऐसे में देखना है कि कब तक इस गाउं की सूरत बदलती है इतना ही नहीं समसित की ओर से विकास के काम को लेकर लाख दावे किये जा रही हूं लेकिन हकीकत यही है कि धरमवीर अपने काम को लेकर कम और अपनी बयान बाजी और दूसरे चीज़ों को लेकर ज्यादा मीडिया के सुरुख्यों मेर रहे हैं फोकस हर्याना के लिए भिवानी से कृष्ण सिंग और महिंद्रुगड से भालीन रियादब के साथ वियर रिपोर्ट